हेलो एवरीवन तो बहुत ही आसान और यूनिक ये पाव रोटी पिज़्ज़ा चीज़ से लबालब दोस्तों, बच्चों को करे खुश, झटपट पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी। तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं पाव रोटी पिज़्ज़ा। तो यहाँ पे देखिए बस थोड़े से टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च को हमने इस तरीके से काट लिया है और लिया है एक तवा दोस्तों। अब जलाएँगे गैस और डालेंगे थोड़ा सा बटर और इसमें सब्जियाँ को रोस्ट करेंगे क्योंकि हमने पिज़्ज़ा बेस नहीं लिया है दोस्तों, ये पाव का पिज़्ज़ा है तो इसलिए सब्जियाँ को थोड़ा सा पका लेंगे। हल्का सा ही सौटे करेंगे सभी सब्जियों को डाल के। देखिए इस तरीके से ज़रा सा डाले हैं बटर और थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसी समय पर कि ये अच्छी तरीके से इसमें नमक मिल जाए। और टमाटर, जो भी आपके पास सब्जियाँ हो, कॉर्न वगैरह हो तो वो भी डाल सकते हैं, नहीं हो तो जितना हो उतने से ही बना सकते हैं। अब बच्चों के डिमांड पे हर रोज़ कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करना ही रहता है दोस्तों। तो हर समय तो गांव देहात में आपके पास बेस नहीं होगा पिज़्ज़ा बेस, और बच्चे तो सभी बच्चे ही होते हैं, खाने का मन तो सभी का करता है। तो ये पाव रोटी तो आपके गांव में आसानी से मिल जाएंगे दोस्तों। तो इसी से हम और घर के बेसिक सॉसेस बनाएंगे ये Pav pizza। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मुझे भी नहीं लगा था दोस्तों कि इतना टेस्टी बनेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो देखिए यहाँ पे दो चम्मच के करीब केचप और एक चम्मच रेड चिली सॉस और थोड़ा सा रेड चिली डालेंगे, चिली फ्लेक्स भी डालेंगे थोड़ा सा, और इस सभी को मिला के अच्छी तरीके से इस पे मिला देंगे। तो पिज़्ज़ा हट में दोस्तों किनारे पे नहीं रहता है लगा हुआ, लेकिन होममेड में तो यही फ़ायदा है कि आप अच्छी तरीके से सॉसेज लगा सकते हैं। तो सॉसेस के बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा ये अमूल का मोजरेला चीज़ है दोस्तों, तो हम यहाँ पे एक लेयर चीज़ लगा देंगे, देख लीजिए इस तरीके से। और इसके बाद हम जो सब्जियाँ को रोस्ट करके रखे हैं उसे अच्छी तरीके से फैला देंगे। जो भी सब्जी आपके पास हो वो फैला दें अच्छी तरीके से, इस तरीके से। बहुत ही ज़्यादा रेसिपी यूनिक है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ अपने बच्चों को ज़रूर बना के ये पाव पिज़्ज़ा खिलाइएगा। और रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सभी मम्मियाँ अपने बच्चों को हर तरह से रोज़ हेल्दी हेल्दी टेस्टी खिलाना चाहते हैं दोस्तों, और हर जगह ये पिज़्ज़ा बेस नहीं मिलता है या घर में नहीं होता है, तो आप इस तरीके से, क्योंकि हम रोटी पिज़्ज़ा भी बनाते हैं तो इस तरीके से ब्रेड पिज़्ज़ा भी बनाते हैं। तो आज मैंने ये Pav pizza, तो आप नीचे का भाग, लाल वाला भाग जो है वो हटा भी सकते हो। तो बस हमें थोड़ा सा मेल्ट करना है, मेल्ट ही तो करना है दोस्तों।
तो अब हमने तवे पर डाल दिया है इस तरीके से। थोड़ा सा बटर लगा के ऊपर से डालूँगी थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और इसको कवर करके बस पाँच मिनट हम स्लो गैस पे इसे नहीं ढकेगा दोस्तों। ये ऐसा बर्तन ले कि जो अच्छी तरीके से इसे ढक दे। पाँच मिनट छोड़ दे और देखिए तैयार है हमारा इंस्टेंट पिज़्ज़ा दोस्तों। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और नहीं पसंद हो तो मत डालिए और करेंगे इसकी कटिंग। बहुत ही टेस्टी बनी थी दोस्तों, मुझे भी नहीं लगा था कि इतने टेस्टी बनेंगे। सभी को बहुत पसंद आए दोस्तों। प्लीज़ रेसिपी को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपने बच्चों को ज़रूर ये हेल्दी टेस्टी Pav पिज़्ज़ा खिलाइएगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो मिलते हैं इससे भी अच्छी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.